आपका स्वागत है हमारे YouTube channel Target with Manvi में। आज हम आपके लिए लेके आए हैं SSC CHSL 2020 GS का part number two, practice set part number two. अब कल आपको मैंने प्रैक्टिस सेट नंबर वन कराया था, आज प्रैक्टिस सेट नंबर टू कराने जा रहे हैं। क्वेश्चन नंबर वन, भारतीय संसद भवन का डिज़ाइन किसके द्वारा तैयार किया गया था? तो किसके द्वारा तैयार किया गया था, इसका आंसर आपको बताना है। इसका आंसर है आपका ऑप्शन नंबर थ्री, यानी कि एडविन लुइंटिस के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रघुवीर चौधरी को किस भाषा क्षेत्र में काम करने के लिए ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था? तो किस भाषा क्षेत्र में काम करने के लिए ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था? तो इसका आंसर है आपका राइट, गुजराती भाषा में। किस भाषा में? गुजराती भाषा में। इसका ऑप्शन नंबर वन राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस दवा का किस दवा का एक हताशरोधी के रूप में प्रयोग किया जाता है? तो किस दवा का प्रयोग किया जाता है? आपका ऑप्शन नंबर इसमें फोर सही है, ब्यूप्रोपियोन का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारी जल है, तो भारी जल क्या है आपको ये बताना है। तो भारी जल आपका ये क्या है? ड्यूटेरियम ऑक्साइड है। क्या है? ड्यूटेरियम ऑक्साइड है। ऑप्शन नंबर थ्री राइट है इसका आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित तत्वों के बीच सबसे ज्यादा विद्युत धनात्मकता किसकी है? विद्युत ऋणात्मकता, सॉरी विद्युत ऋणात्मकता किसकी है? तो किसकी है आपको आंसर इसका बताना है। इसका आंसर आपका है असैनिक, जो असैनिक है उसकी विद्युत ऋणात्मकता अधिक है। ऑप्शन नंबर थ्री राइट है इसका answer. Next question, one TB के बराबर कितने जीबी होता है? तो वन टीबी के बराबर कितने जीबी होता है? एक हजार चौबीस जीबी, यानी कि ऑप्शन नंबर फोर इसका आंसर राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में अधिकांश हवाई अड्डों को न, का नाम दिया गया है। तो किसका नाम, हवाई अड्डों का क्या नाम दिया गया है? तो हवाई अड्डों को जो है राजनीतिज्ञों का नाम दिया गया है। ठीक है, ऑप्शन नंबर थ्री राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि भारत का सबसे, भारत का सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित हवाई अड्डा कौन सा है? मतलब सर्वाधिक ऊंचाई पे हवाई अड्डा कौन सा स्थित है? तो आपको पता होना चाहिए कि लेह हवाई अड्डा, कौन सा? लेह हवाई अड्डा, यानी कि ऑप्शन नंबर थ्री इसका आंसर राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, विश्व की सबसे लंबी भूमिीय सीमा किन दो देशों की बीच है? तो किन दो देशों के बीच में है? इसका राइट आंसर है आपका ऑप्शन नंबर फोर, यानी कि कनाडा एवं यूएसए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बगदाद की राजधानी है। तो बगदाद की राजधानी क्या है? बगदाद की राजधानी आपकी इराक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बीवी का मकबरा डैश में स्थित एक कब्र है। इसका औरंगजेब के बेटे आजम शाह ने वर्ष 1678 में निर्माण करवाया था। किसने निर्माण करवाया था? औरंगजेब का बेटा आजम शाह ने करवाया था बीबी के मकबरे का निर्माण। ये कहाँ स्थित है? तो ये जो है आपका औरंगाबाद में स्थित है। कहाँ स्थित है? औरंगाबाद में स्थित है। Option number B, two number right है इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन, कन्नौज की लड़ाई, कन्नौज की लड़ाई किस वर्ष लड़ी गई थी? तो कन्नौज की लड़ाई किस वर्ष लड़ी गई थी? कन्नौज की लड़ाई सन 1540 में लड़ी गई थी। सन 1540 में कन्नौज की लड़ाई लड़ी गई थी। ऑप्शन नंबर थ्री इसका राइट है। नेक्स्ट, जावा को किस कंपनी ने विकसित किया था? तो आपको बताना है इसमें कि जावा को किस कंपनी ने विकसित किया था। तो हम आपको बता देते हैं, इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर टू, यानी कि शन कंपनी ने जावा को विकसित किया था। नेक्स्ट, क्वांटम सिद्धांत, क्वांटम सिद्धांत के नींव की स्थापना किसने की थी? क्वांटम सिद्धांत के नींव की स्थापना किसने की थी? तो किसने की थी आपको इसका आंसर बताना है। मैक्स प्लेक, किसने? मैक्स प्लेक ने की थी, यानी कि ऑप्शन नंबर एक राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि गति में रहते हुए घूर्णन की धुरी किसी वस्तु में से होकर गुजरती है तो उसकी गति को डैश कहा जाता है। तो क्या कहा जाता है? घूमी, घुमाव गति। क्या कहलाता है? घुमाव गति कहा जाता है। इसका ऑप्शन नंबर आपका थ्री राइट है। कौन सा राइट है? ऑप्शन नंबर थ्री राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अशोक किस वंश के राजा थे? तो आपको इसमें बताना है कि अशोक जो हैं वो किस वंश के राजा थे। तो अशोक जो है मौर्य वंश के राजा थे। किस वंश के राजा थे? अशोक मौर्य वंश का राजा था। नेक्स्ट क्वेश्चन, सन 1956 में बार्क द्वारा विकसित एशिया का प्रथम नाभिकीय अनुसंधान रिएक्टर का नाम है। तो क्या नाम है आपको ये बताना है। इसका नाम क्या है? ऑप्शन नंबर टू इसका राइट है, यानी कि अप्सरा नाम है। क्या नाम था? अप्सरा नाम था। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक नैनोमीटर के तुल्य होता है। तो एक नैनोमीटर कितने मीटर, एक नैनोमीटर डैश मीटर के तुल्य होता है। तो कितने मीटर के तुल्य होता है? तो आपको ये पता होना चाहिए कि ये टेन की घात माइनस नाइन। अब देखो इसमें ट्रिक क्या है, इसमें नैनो वर्ड दिया है। नैनो से मतलब क्या होता है? नाइन। तो नैनो नाइन, नैनो नाइन, तो दस टेन की पावर माइनस नाइन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अपेक्षित घनत्व की इकाई क्या है? तो अपेक्षित घनत्व की इकाई क्या है? इसकी कोई इकाई नहीं होती है। अब ये आपसे क्वेश्चन आपको कंफ्यूज करने के लिए एग्जाम में बहुत ज़्यादा पूछा जाता है कि अपेक्षित घनत्व की इकाई क्या है, तो आपको ये पता होना चाहिए कि इसकी कोई जो है इकाई नहीं होती है। इसका राइट आंसर क्या है? 4। नेक्स्ट क्वेश्चन, और ये लास्ट क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है कि भारत में वोट देने की न्यूनतम पात्रता उम्र क्या है। तो आपको इसमें बताना है कि 22 वर्ष है, 24 वर्ष है, 20 वर्ष है कि 18 वर्ष है। इस क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है और आपको कमेंट में नोट करके बताना है, लिख के बताना है कि आपके इसमें से क्वेश्चन कितने राइट हुए हैं। और नेक्स्ट पार्ट इसका आपको कल प्रोवाइड किया जाएगा जीएस का, और इसमें आपको जो है कितने क्वेश्चन राइट हुए हैं और कितने क्वेश्चन रॉन्ग हुए हैं। जो रॉन्ग हुए हैं उनका आपको फिर से एनालाइज करना है, रिवीजन करना है और इनको फिर से बैक करके वीडियो को एक बार फिर से रिवीजन करना है कि आपके क्वेश्चन एग्जाम में गलत ना हो। फिर आपको क्या करना है कि मैंने आपको कल बताया था कि आपको प्रैक्टिस करनी है, प्रैक्टिस करनी है और आपको साथ-साथ में रीजनिंग है, इंग्लिश है, मैथ्स है, इनके साथ-साथ में भी प्रैक्टिस करती रहनी है। ठीक है, मैं आपको यहाँ पे इंग्लिश का भी प्रैक्टिस कराऊंगा और रीजनिंग का भी प्रैक्टिस सेट लेके आएंगे। तो आपको हमारा चैनल कैसा लगा, लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें, साथ में बेल आइकन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।